आपको आपका आज खबरी विशेश में हम बात करने जा रहे हैं विश्व डाक सेवा दिवसकी जहां भारत में सबसे पुरानी सेवा दाक सेवा की तो क्या है ये डाक सेवा कबसे प्रारण हुई कबसे ये दिन वनाने जाने लगा ये सारी चीज़ें आज इस एपिसोड में तो चलिए शुरू करते हैं दुस्तो डाक सेवा एक मातर ऐसी सेवा थी जिसके जरीए व्यक्ती व्यक्ती से जुड़ा रहता था दुनिया भर में 9 अक्टूमर को डाक सेवाओ की उपियों की ता संभावनाओ को देखते हुए वैश्विक डाक संग की और से विश्व डाक दिवस मनाय जाता है डाक दिवस मनाय जाने के पीछे उद्देश लोगों की डाक सेवा के महत्व के प्रती जागरूप करना है डाक विभाग लंबे वक से भारत ही नहीं बलकि दूसरे देशों तक भी सूचनाय पहुचाने का सबसे विश्वस निय और सस्ता साथन रहा है डाक दिवस या पोस्टे दुनिया भर में बड़ी जोश और करोश के साथ सेलेबरिट किया जाता है विश्व डाक दिवस का उत्तेश ग्रहकों के बीच डाक विभाग के बारे में जानकरी देना उन्हें जागरूप करना और डाक घरों के बीच ताल में बनाना होता है पोस्ट विवाग सभी लोगों की सूचना को सिर्फ न एक देश में ही नहीं बल्कि दूसरे देश में दूसरे प्रदेशों में पहुँचाने का कार्य करता रहा है वर्ल्ड पोस्ट ओफिस डेव माना एक देश आम आदमी और कारोवारियों के रोज मर्रा के जीवन में समय देश के सामाजिक और आर्थिक विकास में पोस्ट के योगदान के बारेके में जाग रुकता पैदा करना होता है अक्टूबर 1974 में युनिवर्सल पोस्ट यूनियन का गठन करने के लिए स्विसरलेंड की राजधानी बोन में 22 देशों ने एक समझोती पर हस्ताक्षर किये थे साल 1969 में टोक्यो चापान में आजधिक सम्मिलर में विश्व डाग दिवस के तौर पर 9 अक्टूबर के दिन को चुना गया था विश्व डाग दिवस हर साल दुनिया भर में 9 अक्टूबर को मनाया जाने लगा 9-October को दुनिया भर में यूनिवरसल पोस्टल यूनियन की सतापना की वर्षकार्ट को चिन्नित करने के लिए ये दिन अब बनाया जाता है भारत 1-Jolay-1976 को यूनिवरसल पोस्टल यूनियन का सदस्य बनने वाला पहला एश्या है यहां बारत Union Postal Association का सदस्य वरने वाला एशिया का पहला देश है, मतलब भारत एशिया का पहला देश है जिसकी सदस्या मिली थी, विश्व डाक दिवस पनाने का उद्देश लोगों को व्यवस आये में, देरिक जीवन में पोस्ट की भूमी का वो समझना भी आये, पोस्ट सुचन का उद्देश वैश्विक सामाजिक और आर्थक विकास में डाक विवा की योगदान को जागुटता लाना, भारत में सरुवतम शेरसासूरी, बंगाल और सिंदकी बीच खोडों के मात्यम से डाक की सेवा शुरुवात की थी, सार, 1766 में रोबर्ट क्लाइन ने एक नियमि ड्राक प्रणाली की स्थापना भी की थी, डाक सेवा में वास्तु शिल्प मूल्यवाली 38 विरासते शामिल हैं, जिसमें क्रमशा कोलकता एवो मुंबई में जीपियो इसके अंदर शामिल हैं, अब बदलते परिवेक्शस दौरान डाक विवस्थावी नई-नी तकनिकों से जुड़ गई है, जिसके थे डाक विवाक में सामान की सुरक्षित और समय पर डिलिवरी सुरक्षित सूनियस्चित करने के लिए मेल वैन में जीपियारस डिवाइस भी लगाए गए हैं, तो दोस्तों ये थी एक छोड़ी सी प्रस्तोती डाक सेवा दिवस के उपर, झाल